नया साल है और ठंड के साथ ही रचनेतिक सरगर्मी तेज है लोकसभा चनाज से पहले देश में हलचल भी तेज है और सियासत भी चर्म पर है बिहार में इन दिनों की पारा काफी बड़ा हुआ नजरा रहा है चर्चा है कि आर जेडी और जेडी उ के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है वहीं इस बीच बिहार विधान सभा के अध्याक्ष आवद बिहारी चौधरी आर जेडी प्रमोक लालू परसाद यादव से मुलाकात करने उनके घर पहुँचे इस दोरान स्पीकर के साथ बिहार के परियावरन मंतरी तेश पताव यादव भी मौजूद रहे इस मुलाकात को लेकर बिहार में रचनेतिक हल चल तेज हो गई है कयासों का दौश हो गया है बता दें कि इंडिया गर्बंदन की चौथी बैठक के बाद सीम नितीश की नराजगी की बात सामने आए थी इस चर्चा के बाद ललन सिंग ने जेडियों के राश्ट अधक्ष के पत से स्तीफा दे दिया था बीजेपी लगतार आरोप लगा रही है कि ललन सिंग जेडियों को आरजडी में विला करने वाले थे और वो चाहते थे कि तेजस्वी यादव जल्द बिहार के सीम बन जाए इस आरोप के बाद बिहार के राजणीती में भूचाल मचा हुआ है जेडियों के राश्ट कारकारणी की बैठक में ललन सिंग ने पत्सिस्तिफा दे दिया और नितीश कुमार एक बार फिर जेडियों के राश्ट अध्यक्ष मन गए सीम नितीश क्यार जेडी से नाराजगी की बात कही जा रही है हाला कि लिलन सिंग ने इन सारे आरोगों को खारिस कर दिया इस बीच विधान सभा स्पीकर की लालू यादफ से मुलाकात को लेकर बिहार में राजनेतिक पारा चड़ते दिखा है बता दे कि इंडिया गटबंधन की चोथी बैठक के बाद सीयम नितीश कुमार काफी सुर्खियों में रहे सीम नितीश की नारादगी की बात के बाद उप मुख्मंत्री तेजस्वी यादफ ने मुख्मंत्री आवास पहुँचे थे और नितीश कुमार से मुलाकात की थी कहा जा रहा है कि कॉंग्रिस की नेता राहूल गांधी ने भी नितीश कुमार से फोन पर बात की थी उप मुखे मंतरी तेजसी यादव मुखे मंतरी आवास पहुंचे थे और नितीश कुमार से मुलाकात की थी इस दोरान दोनों नेताओं के बीच करीब 30 से 40 मिनक तक की बात चीत हुई थी खर अब बिहार में आगे क्या होता है यह देखना दिल्चस्प रहेगा फिलालस खबर में इतना ही देखते रहे हैं एबी पिलाइब